नमस्कार, वेलकम टू माय चैनल, मैं हूं मनीषा। दोस्तों, आज की वीडियो में हम आपको सप्तधान्य के कुछ अलग-अलग प्रयोग बताएंगे, जिसे यदि आप पूरे शिद्दत से करते हैं तो आपको काफी लाभ मिलता है और आपके बहुत सारे ग्रह स्वतः ही बैलेंस होते हैं और आपके घर में माता लक्ष्मी की कृपा बनती है। साथ में यदि आप इसे विशेष तौर पर उपाय के रूप में अमावस्या तिथि पर करते हैं तो आपके घर से कोई लंबी बीमारी यदि आप परेशान हैं तो उस बीमारी से छुटकारा भी आपको मिलता है और भी बहुत सारी चीजों में आपको ये लाभ देने वाला है। तो पहले हम आपको बताएंगे सप्तधान्य किसे कहते हैं। सप्तधान्य का मतलब होता है सात प्रकार के अनाज, जिसे सत अनाजा के नाम से भी कोई कोई लोग कहते हैं। और सात प्रकार का अनाज होता है, जिसमें प्रमुख तौर पर जौ, गेहूं, काली उड़द, हरी मूंग खड़ी वाली और सफेद तिल और धान। तो धान के स्थान पे आप चावल ले सकते हैं, क्योंकि धान जो होता है वह बीज के रूप में रहता है और थोड़ा सा मुश्किल हो जाता है, तो आप धान के स्थान पे वो ले सकते हैं। और आपको लेना है काला चना। तो आप एक एक चीजें सब आपको हम यहाँ पे लगा दे रहे हैं, तो आप देख भी सकते हैं कि क्या-क्या चीजें हैं। सभी चीज आप इकट्ठे कर लें और इसे क्या करना है, आपको अपने घर में इसका आटा बना लेना है। घर पे गेहूं का आटा कैसे बनाना है वो मैंने वीडियो आपको दी है, तो आपको प्रोसीजर थोड़ा सा देख लें तो आपको एक आइडिया हो जाएगा कि कैसे हम घर में आराम से अपनी मिक्सी में ही आटा बना सकते हैं। तो आप इमरजेंसी में ये कार्य कर सकते हैं, बाहर जाने की जरूरत नहीं है, क्योंकि जो थोड़े से अनाज होते हैं उसे बड़ी चक्की में पीसना थोड़ा मुश्किल होता है, क्योंकि वो पूरे उसकी लेयर का ही हो जाता है। तो इसलिए आप अपने घर में इन अनाज को पाउडर के रूप में बना लें। अब इस पाउडर का इस्तेमाल कैसे करना है दोस्तों, सबसे पहले तो इसकी यदि सात प्रकार के जो अनाज होते हैं इसकी यदि आप रोटियां खाते हैं पर डे, ज्यादा नहीं बस एक रोटी आपको खानी है, तो आप खाते हैं तो आपका डाइजेशन सिस्टम बहुत अच्छा हो जाता है। जैसे बहुत सारे लोग, लोगों को कॉन्स्टिपेशन की शिकायत होती है, तो आप ये सात प्रकार के अनाज लाएं और इसकी रोटियां बना के खाएं। पतंजलि में तो ऑलरेडी इसकी रोटियां मतलब आटे मिलते हैं, तो आप वहां से भी ला सकते हैं। यदि आपको प्रॉब्लम हो रही है तो वहां आप जाके ये आटा रेडीमेड भी ले सकते हैं। और इस तरीके से आप उन आटे को कैसे अलग-अलग तरीके से इस्तेमाल करेंगे वह जाने। जैसे इस आटे की आप रोटियां तैयार करें और इस रोटी पर थोड़ा सा घी लगा दें या तेल लगा दें और फिर आप इसके छोटे-छोटे टुकड़े कर लें। और ये टुकड़े कैसे होने चाहिए, आपके नाखून के बराबर, जितने बड़े आपके नाखून होते हैं उतने बड़े में वो छोटे-छोटे आपको टुकड़े कर लेने हैं और उसे आपको पंछियों को खिलाने हैं, चिड़ियों को खिलाने हैं, ठीक।
और इस सात प्रकार की जो अनाज है इसकी आप रोटी बना के गौ माता को खिला सकते हैं। तो आप ऐसा भी कर सकते हैं दोस्तों कि आप एक रोटी बनाएं, जैसे कि हमारे हिंदू परंपरा में जो पहली रोटी रसोई की बनती है उसे हम गौ माता को खिलाते हैं। तो आप पहली रोटी जब भी बनाएं तो इसी सात प्रकार के अनाज की बनाएं और उसके बाद उस पे थोड़ा सा घी या तेल कुछ भी उस पे लगा लें और उस रोटी के तीन हिस्से करें। एक रोटी ऐसे करें, आधी हिस्सी रोटी जो होती है उसे गऊ को दे दें और जो आधी की रोटी बचती है उसमें आधा आप चिड़ियों को दे दें, आधा टुकड़ा आप कुत्ते को दे सकते हैं। और इस रोटी पर थोड़ा सा कुछ मीठा लगा दें, तभी आप गाय को दें। सादी रोटी गाय को नहीं देना चाहिए, गुड़ के साथ रख के देंगे उसका प्रभाव अधिक होता है। इस तरह से वह रोटी आप गाय को खिला दें और जो छोटी वाली रोटी है उसे आपको पंछियों के लिए निकालना है और पंछी के लिए जो आप करेंगे ये अंगूठे के बराबर उसका टुकड़ा होना चाहिए। छोटी-छोटी रोटियां रहेंगी तो उन्हें लेने में आसानी होती है, चोंच उनका छोटा सा होता है। इस तरह से आप करें। यदि आप यह कार्य बुधवार से शुरू करते हैं और लगातार 43 डेज आप कर ले जाते हैं तो आपके बहुत सारे ग्रह बैलेंस हो जाते हैं। जैसे मैंने आपको लास्ट वीडियो में ही बताया था कि ये जो सात प्रकार के अनाज होते हैं ये हमारे नौ ग्रह को बैलेंस करते हैं, अलग-अलग रिप्रेजेंट करते हैं ये सात प्रकार के अनाज नौ ग्रहों को। तो आप इसे करके देखें। और दोस्तों एक बहुत अच्छा उपाय है, यदि आप अमावस्या तिथि को करते हैं इस सब सप्तधान्य का उपाय, इसे आप पहले या तो भिगो दें या फिर आटे के रूप में ही लेते हैं और इसकी छोटी-छोटी गोलियां बना लेते हैं। छोटी गोलियां बना लें, इतनी मटर के बराबर गोलियां आप बना सकते हैं या थोड़ी सी उससे बड़ी भी हो सकती है। और उसके बाद आप हल्का सा उसे पंखे में सुखा दें, क्योंकि बहुत ज़्यादा लिक्विड रहेंगी यानी गीली रहेंगी तो आपको ले जाने आने में प्रॉब्लम हो सकती है। तो आप उस गोलियों को हल्का सा पंखे में सुखा लें, उसके बाद किसी नदी के पास आप चले जाएं। नदी के अंदर मछलियां रहती हैं और उन मछलियों को आप बैठ के थोड़ी-थोड़ी गोली थोड़ी-थोड़ी दूर पे इस तरह से आप छिड़काव करेंगे। कहने का अर्थ है कि इस सप्तधान की आपको मछलियों को गोली खिलाना है। तो आप मछलियों को इस आटे की गोली खिलाएं और अमावस्या तिथि पर करें या फिर शनिवार के दिन करें। इस तरह से आपको लगातार 43 डेज करना है। जो भी उपाय है आपको थोड़े लंबे समय तक करना होता है, तभी उसका प्रतिफल आपको लाभ देता है। तो आप यह करें, यदि खाली शनिवार शनिवार कर रहे हैं तो आप 21 शनिवार कर सकते हैं, ऐसा भी आप कर सकते हैं। यदि आप लगातार कर रहे हैं तो 43 डेज, यदि ओनली शनिवार शनिवार कर रहे हैं तो 21 दिन आप करें।
ठीक है, तो आप इस तरह से ये उपाय करें, आप देखेंगे कि आपको बहुत सारे ग्रहों से निजात मिलती है। जो आपके ग्रह आपको प्रॉब्लम्स क्रिएट कर रहे थे वो नहीं होगा और आपके बीमारियां आपके घर में जो आपकी संतान होगी वो आपकी बातें मानेंगी, आपके घर में अन्नपूर्णा माता की कृपा होगी, आपके घर में माँ लक्ष्मी की कृपा होगी। इस तरह से इस सप्तधान्य का प्रयोग करें। एक बहुत अच्छा प्रयोग इसका और भी है कि आप इस सप्तधान्य का उपटन बना लें। जैसे बहुत सारे लोगों को स्किन डिजीज हो जाती है और वो लंबे समय तक उसका इलाज नहीं कर पाते, क्योंकि जो भी स्किन डिजीज होती है, जो हमारी स्किन में कई लेयर होता है और जब तीसरे लेयर में वो डिजीज पहुंच जाता है तो काफी टाइम लेता है। जो सोराइसिस वगैरह होते हैं जिनको, वो बहुत लंबे समय तक परेशान रहते हैं और उनका वो प्रॉब्लम सॉल्व नहीं होता है। तो ऐसे में आपको ये जो सप्तधान्य का उपटन है इसे आप बना के आप अपनी स्किन पर लेप करते हैं और थोड़ी देर रखने के बाद उसे आप निकाल के, यानी कि जब उपटन आप छुड़ा लें उसके बाद स्नान कर लें। इससे भी आपकी स्किन में काफी निखार आता है और काफी जो है आपको रोगों से निजात मिलती है। ये एक प्रकार का ज्योतिषी उपाय भी होता है कि हम सप्तधान्य अपने शरीर पर लेप करें और उसके बाद थोड़ी देर उसका जो ऑरा होता है हमारे साथ रहता है, उसके बाद फिर हम स्नान करके जल से उसे धो लेते हैं। और उपटन बनाने में कोई प्रॉब्लम नहीं है। सभी जो आटा है उसे थोड़ा सा कच्चे दूध में आप भिगा दें और हल्की सी हल्दी मिला के और उसे आप पेस्ट बना के अपने शरीर में लगाएं। आपकी बहुत ज्यादा ड्राई स्किन है तो आप हल्का सा ऑयल भी डाल सकते हैं, सरसों का तेल या फिर तिल का तेल, कोई भी चीज आप इस तरह से ये उपटन तैयार कर सकते हैं। दोस्तों, कभी-कभी आपने सुना होगा कि जब पूर्णिमा तिथि पर होलिका दहन होती है तो उपटन लगाने की प्रथा होती है, तो उस समय इस सप्तधान्य का प्रयोग किया जाता है और इसी से उपटन तैयार किया जाता है और लगाया जाता है। इस तरह से हमारे हिंदू परंपरा में बहुत सारे ऐसे पर्व होते हैं जिन पे यदि हम पूरे नियम के अनुसार उसका पालन करते हैं तो हमें इस तरह की कोई परेशानियां आती ही नहीं है। तो आप इस सप्तधान्य का प्रयोग करें और इसका लाभ देखें। तो एक बहुत अच्छा उपाय है अगला इस सप्तधान्य का। आपको करना क्या है, ये जो सप्तधान्य आपने इकट्ठा किया है इसकी अलग-अलग सात ढेरी लगाएं। यानी कि जैसे कि ये मैंने यहाँ पे काले चने लिए हैं, तो एक काले चने की ढेरी, अब ढेरी ऐसे आप लगाएंगे तो वो बिखर जाएगी, तो किसी पात्र में आप ले लें। जैसे मैंने आपको बताया ना कि ये मिट्टी का पात्र लेना है दीपक प्रज्वलित करने के लिए, लास्ट वाले वीडियो में बताया था मैंने। तो इस तरह से आपको एक मिट्टी के पात्र में लाइनिंग से आपको सात जगह पे रखना है और फिर उसके ऊपर आपको अलग-अलग दीपक प्रज्वलित करने हैं। ये सात ढेरियां हो गई और सात दीपक आपको लगाने हैं। और इस तरह से यदि आप अपने घर में कहीं भी किसी भी स्थान पे आप एक स्थान चुने और वहां पर दीपक जलाएं और दीपक का जो लौ होता है वह ऊपर की ओर होना चाहिए। ये जैसे दीपक है, ये आप देख सकते हैं, जैसे फूल बत्ती आप कहते हैं। इस प्रकार से इस अनाज की ढेरी पर आपको दीपक प्रज्वलित करना है और दीपक में आप तिल का तेल या फिर सरसों का तेल डाल सकते हैं और उससे जलाएं। जितनी देर उसमें तेल रहेगा उतनी देर लौ जलती रहेगी, उसके बाद स्वतः ही शांत हो जाएगी। दूसरे दिन फिर आपको संध्या के समय दीपक प्रज्वलित करना है और यदि आप मिट्टी के दिए प्रयोग कर रहे हैं तो दीपक बदल देना है। यदि धातु का दिया है तो आप पहले उसे धो के साफ कर ले, उसके बाद फिर से उसी ढेरी के ऊपर आपको दीपक प्रज्वलित करना है। यह क्रिया आपको लगातार 21 दिनों तक करनी होती है। तो इस तरह से 21 दिनों तक दीपक जलाएं अनाज की ढेरी पर। 21 दिन के बाद जो अनाज है आप उसे एक साथ रख लें और थोड़े-थोड़े अनाज पानी में भिगोकर उसे पक्षियों में डालना शुरू कर दें। तो आप यह कार्य करें, देखें बहुत ही लाभ मिलता है। ये सभी चीजें जो हमारे ऋषि मुनियों ने हमें कुछ खास तौर पर उपाय बताए होते हैं, ये हमारे लिए बहुत ही लाभप्रद होती हैं। यदि हम इसे बहुत ही ध्यानपूर्वक और श्रद्धापूर्वक, कोई भी कार्य को करने के लिए आपको श्रद्धा की आवश्यकता होती है, तो इसलिए आप इसे अनदेखा ना करें। इसे पूर्ण श्रद्धा भाव से यदि करते हैं तो आपके घर की जो भी परेशानियां होती हैं, आपके घर में धन की बरकत नहीं हो रही है, धन आने का मार्ग खुलता है। आपके जो बच्चे होती हैं, आपकी संतानें होती हैं, आपकी आज्ञाकारी होती हैं, उनका जो शिक्षा होता है वो आगे बहुत ही अच्छा होता है। तो इस तरह के छोटे-छोटे उपाय आपको बीच में जरूर करते रहना चाहिए। तो आज के वीडियो में बस इतना ही। यदि हमारी जानकारी आपको थोड़ी सी भी हेल्पफुल लगे तो प्लीज़ हमारे वीडियो को लाइक करें, शेयर करें, सब्सक्राइब जरूर करें न्यू वीडियोस के लिए। Thank you.